हलो दोस्तों कैसे आप लोग उम्मिद करते स्विक अच्छोंगे तो आज हम लोग मैथ के बारे में जाननी की कोसिश करते हैं कि आखिर जो TRE की एक्जाम हो रहे हैं उसमें मैथ के कोशन जो है कहां से आ रहे हैं किस लेबल तक या रहे हैं तो आज मैं आपके समय स्क्रेजन चार कोशन लेके आया हूँ जो कि दो कोशन TRE 2 में और दो कोशन TRE 3 में पुछे वे थे और उम्मीद है कि आने वाले जो एक्जाम होंगे उसमें भी इसमें से दो कोशन देखने के लिए मिलेगा उसके लिए मातर एक चयप्टर में लेके आया हूँ और उसी चयप्टर से ये चारो कोशन पुछे गया थे लिए टू में भी और ठीर में भी इस तरह से क्या होगा कि इस एक वीडियो से आपको आज की वीडियो में दो कोशन को आप पकड़ बना लेंगे जवरतास तरीके से और वो दो question आपका final हो जागा मैं उस chapter को बताऊंगा कौन से chapter question पूछा था उस chapter के कुछ question को अभिहास भी करा दूँगा और उसके अलावा मैं आप सभी को task दूँगा आज की वीडियो में क्योंकि मैं कल भी बोलाता कि अब जो पढ़ाई होगी उसमें आप सभी को task पहले से दिया जाएगा ताकि आप अपना preparation प्रैक्टिस ये चालू रखे continue रखे मैं PDF कर दूँगा आपके पास होगा तो आप अपने book से उसकीज़ेगा book का नाम chapter का नाम topic का नाम सारे चीज़े clear करता हूँ सूर करते हैं सबसे पहले देखेंगे question number one देखेंगे ये है theory two में जो question आया हुआ था आयत की चोड़ाई उसकी लंबाई एक आयत की चोड़ाई उसकी लंबाई की तीन चोठाई है ठीक है यदि आयत की परिदी परिदी मतलब परिमाप परिमेटर जो होता है 546 सेंटीमेटर है और आयत की बिमाई सेंटीमेटर में ग्याद कीज़े तो आयत की बिमाई यानि लंबाई चोड़ाई बताना है कि आयत की लंबाई कितनी आयत की चोड़ाई कितनी पहला question दीख आप सभी को next आजिए दूसरा question एक दुकान में दो pencil और तीन रबड की कीमत 9 रुपे और 4 pencil और 6 रबड की कीमत जो 18 रुपे हैं परतियक pencil और परतियक रबड की कीमत क्या हैं पहले question को समझे मैं बता रहा हूँ कि इससे related chapter जो दिया कि उसमें सारे question इसी type के दिये हुए पूरे question इसी type के दिये हुए तो ये तो खेर question आप सभी तो practice किये होंगे क्योंकि ये तो previous year question है ये तो सब बना चुके होंगे मैं इसके अलावा बताना चाहता हूँ पहले ये question देख लिजिए कि pattern same है कि नई same है आपको विश्वास हो जाएगा यहां देखी एक बैग में 187 एक रुपे पचास पैसे और दस पैसे के सिख्के की रुप में तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में है तीन चार पाँच के क्या है अनुपात में और बैग में परती एक परकार के सिख्कों के संके कितनी है यानि कि 187 गृपय टूटल बैग में है उसमें एक रॉपया है, पचास पैसा है और दस पैसा भी है बैगवा में अब उस बैग में जितना पैसा हो उसका अनुपात दिया है 3 अनुपात, 4 अनुपात, 5 अनुपात ठीके अब पूछ रहे कि सिख्का कितना है यह तो अनुपा कि इसी संख्या का 4 गुना 60 से उतना ही कम है जितना कि उसका 7 गुना 61 से अधिक है ठीक है यह चारो कोशन आपके समझ आए अब यह जो कोशन है यह previous question है इसको मैं पहले भी बता चुका हूँ और इसको कई बार आप देखे होंगे कई बार प्रैक्टिस किये होंगे आप तक ज इसको पहले कर लिजिए प्रैक्टिस नहीं भी करना होंगे तो कम से कहाँ पैटर्न को समझने कोशिस कीजिए कि question कहां से पूछ रहा है ठीक है यह चारो कोशन देखें दो कोशन टीरी 2 में और दो कोशन टीरी 3 में बता अब इस से रिलेटेट मैं topic बताता हूँ कि किस topic से question पूछा हूँ आता है और उस topic को कैसे पढ़ेंगे आए इस topic को देखते हैं लो यह आपके समने screen पर दीख रहा होगा यह है आपका 8 class का 8 class का 8 class का बिहार बोड यानि की SCRT का SCRT का है ठीक है बिहार बोड SCRT का है उसका SCRT का 8 class का दूसरा नमर अधिया दिखेगा तो लिखा हुआ है एक चरवाले राइखिक समिकरन ठीक है अधिया नमर दो ठीक है अब इस पूरे अधियाय का जो PDF आपके सामने यह दिख रहा है इस PDF को मैं आपके जो आप सभी के आप सबी हो और को मैं अधिया आठ में चेह नमबर आजाना चाहिए बहुत खराब हो तो 5 जरूरा यह दो यह जबकि- ये 6-8, 9-10, 11-12 को छोड़ा जाए तो 1-5 को जादा फायदा होगा और बाकी जो 6-8, 9-10 है उनका तो 8 ही कोस्टन है वो 8 कोस्टन को मैं पूरी तरह से कोस्टन करूँगा कि 6 कोस्टन को अप लोग का जबर्दस तरीके से प्रैक्टिस करा दू आठो का आठो प्रैक्टिस करा मेरा कि आप एक्जाम में जिनका बहुत कम जोड़ हो मैत वो भी पास से छे जरूर बना ले और जिनका मैत में थोड़ा भी पकड़ होगा बढ़ी ऐसे, मैत में थोड़ा भी पकड़ होगा क्योंकि जो रेलवे वगर आगा तैयारी करते होंगे पहले से, या किसी भी मैस से related competition में होंगे तो आसानी से बना लेते होंगे अमोमन आठ में चार जो ऐसे question रहते हैं वो easy रहते हैं exam में बहुत ज़्यादा easy रहते हैं जो आपको देखकर समझा जाएगा बन जाएगा तू रहते हैं दो जो question रहते हैं थोड़ा सा तरीकस वो बना पाता है वर नहीं भी बनाएगा तो कोई दिखत नहीं कम से कमी छे question का तो command आपको होना चाहिए बहुत किसी का जो चार question भी math में नहीं बन रहा है तो यह बहुत गलत बात है चार भी question अगर आठ में नहीं बन रहा है तो यह मुस्किल वाली बात है उसको उसी समस्याव को मैं दूर करने की बहुत ज़्यादा कम जोड़ है और जिनको पहले से knowledge है उतना खास देखने की जुरूत नहीं है लेकिन जो कम जोड़ है जिनको एकदम कोशिस करना है कि भाई हमसे एक दो तीन question ही बनता है सही से तो उनको मैं suggestion करूँगा कि आप इस chapter को पूरी बढ़ियाँ से पढ़ियेगा जबरदस तरीके से ठीक है कैसे क्या चीज़े लिखी गई उसको पढ़ियेगा देन उसके बाद आईएगा आप लोग chapter number इसका एक का इस chapter से related जितने भी उधारन के question होगे है पहले उधारन के question बनाना है आपको उधारन के एक भी question नहीं छोड़ेना है इस पूरे उधारन के question को क्योंकि question और answer दोनों सामझ दिया है इसको आप लोग को solve करना है समझने questions करना है क्योंकि आप तो 8 class के तो बच्चे नहीं है क्य रहता है उसके बाद आएंगे नीचे में तो यहां जो question दिया गया है जितने भी question इसमें से 2-3 question को practice कीजिएगा जैसे कि यह वाला question ठीक है उसके बाद यह 6 question 10 question 9 question उसके बाद 7 one number question 6 7 आप 6 से लेका 10 तक कोशिच कीजिएगा 6 7 8 9 10 यहां तक यह question बना लिजिए अगर ठीक ह पाँच question जो है 6 से लेकर क्योंकि उससे उपर तोड़ा सा easy है लेकर 6 से उपर 10 तक कोशिच बनाने एकोसिस कीजिएगा प्रैक्टिस रहेगा तो चीजे समझाएगी उसके बाद पहुँचीएगा आप लोग अब यहां देखिए उधारा नमबर 4 दो संख्याओं का यूग इकोसिस करता है इसको पढ़िएगा न आप तो बहुत बहुत बहुतर तरीका से आपको समझाएगा ठीक है उसके बादा जी नेचे यहां तरीका भी बता है दो दो तरीका बता है कि कैसे बलेगा और यहां देखिए यहां question यह बलाईए कह रहा कि जैसे question एक पुछा हुआ पैटर्नों को पता रहता तो वो भी question आप बना सकते थे हैं पहली बात है कि आपको पता रहना चाहिए कि किस तरह से बनेगा तो question हाड भी पूछेगा तो बन जाता है यही सब question है आपको दीख रहा होगा same question इसी तरह से इसी type के question जो आपके exam में आई हुए थे next उसके आई एम चोड़ाई ग्याद किजिए अब यह question जो है पूरी तरह से ठीक ठाक question है और यह question पूछ सकता है आने वाले exam में मुझे उम्मीद है कि question पूछेगा यह अना one to five हो यह six to eight में कहीं ने कहीं यह question पूछेगा कि यह question ठीक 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 लग रहा है और लेबल लग रहा है इसका question जो exam में आने चाहिए ठीक है यह question आ सकता है इस question को आप लोग खूब बढ़ी है से practice किजिए लो बहुत हीजी यह question को बनाना यहाँ पर आप पूरी कहान को पढ़ेंगे तो जवर्तस तरीका से समझाए जाएगा क्योंकि यह solve किया हुआ इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ आगे जो question उसका दू-तिन question को मैं अभिहास करा दे रहा हूँ पहले जो solve किया हुआ उसको आप लोग इसको यहीं पर सब चीज बना हुआ है तो उसको क्य बताऊंगा चीजे को बोलिए कि देखी देखी को बता रहा हूँ तो इसको छुड़िया भी यहां उधारन चार देखे जूली की मा की वरतमान उमरे जूली की वरतमान उमरे के तीगुने से एक वर्स कम है यदि पांच वर्स पहले उसके उमरे का योग 29 था तो उसकी वरत सभी सिकों के संक्या के 3 परतेग के पास कुतनी रासिया है अब बताइए ये कौशन इस तरह का Пूचता है तो कोशना अप़ाओ पर आपरे कितना भारी कोशन है जो थोड़ी से मैस्फ मैं कम फॉड़र है उनको मैं बोल रहा हूँ जुनका मैत में तो थोड़ा सा पकड़ा मौझब है तो उनके लिए तो बहुत ही जी रहता है यह सब चीजे अब जुन मैत से दूर-दूर सा तालुकात नहीं रख रहा है जिनको अब यह कोशन पढ़ते हैं अजीब सब फिलाएगा कि भाई साब इसको छोड़ी दे रहा है स्किज़ए कर दे रहा है एक्जाम पुछिए अब लोग कोशिद को गयोर पुछता है कहां से पुछता है जब कि किस क्लास का यिट क्लास का कोश्चन है अब समökजगे एक क्वच्चिन का लेटल डेखे यह वी क्वोशन मुझे उम्मिद है कि किससे एक्जाम में आपल जबरदस्त है अच्छा लेवाल है इसको भी प्रेक्टिस की जिए पिलूओ एब यहां देखें यहां लिखा है तीन करमागत विसम संख्याओं का योग दानेवे है, वह संख्य ग्यात करें, तो कि अग्या है, वह संख्य करें, इसलिए लिए गर्ती काकुंता क्यों संख्य जोड़ेंगे वी मैं जोड़ेंगे, तब ही जाएको वह बीशम बनेगा आप करके देख लिजेगा ठीक है इसलिए ऐसे दिया हुआ है ठीक है आगे आजी है और इस दस कोश्ण में से आप उमीद रखिएगा एक डम देखिएगा एक कोश्ण जुरूर आएगा सें लिश्यण है इस पूरे चाप्टर में से दो कोश्ण आनेềं है ठीक है StSam2 amazing Math में देखिए मैत में चीजे हू बहु तो नहीं आती है लेकिन डाटा सेम रहता है टॉपिक सेम रहता है सोरी डाटा अलग लग रहेगा लेकिन टॉपिक सेम रहेगा टाइप सेम रहेगा मतलब क्या है जैसे एक बटा चार लिखा है आधे में एक बटा चार घटाए जाए यानि किसी संख्या के आधे में से कोई भी संख्या हो मनिक चलिए संख्या हो गया X इसका आधा संख्या के आधा होता है X बटा 2 में से एक बटा चार घटाए जाए क्या घटाएंगे एक बटा चार घटा दीजी इसलिए मैं बोलड़ा कि उसको जो practice करेंगे तो यह चीजे जब इस रूप में आप ढ़ाल लेंगे तो तुरत बन जाएगा कैसे बनेगा अब इसको यह चीजे जो होती है याद रखिएगा बराबर का इधर यह संख्या को अगर इस सैडल आ रहे है तो sign change हो जाएगा अगर यह minus में दिया है तो minus में हो जाएगा गुना में दिया है तो भाग में भाग में दिया है तो गुना में यह चीजे जांगते ह है और इसको solve अगर किया जाए तो कैसे solve करेंगे तो यह याद रखेगा इसको अब आगे यह बटा का जोड़ा गया बटा का जोड़ा सबको पता है अब इस दोनों के LCM ले सकते हैं सबको पता है जाए तो LCM ले सकते हैं Alice M लेंगे तो नीचे हो गया 8 उपर में देखेंगे तो क्या हो जाएगा उपर में एक और उसके एपर हो जाएगा 2 हो जाएगा ठीक है हो जाएगा आप सभी को पता है अब यह आ गया तीन बटा आठ हो गया कितना हो गया तीन बटा आठ हो गया ठीक है तीन बटा आठ है या एक्स बटा टू जुकल टू कितना हो गया तीन बटा आठ अब इस वाले से के इस टू को इधर लाना, बराबर के इस सेड़, ये टू लोगे को इधर लेकर आना, अब इसको कैसे लेकर हैंगे, तो याद रखेंगे, इस सेड़ से, ये इस सेड़ आएगा, तो इसकी जो प्रकृति है, वो चेंज हो जाएगी, यानि अभी किस रूप में है, ये भाग के रूप में, बटे के रूप में, ये उटके इधर आएगा, तो क्या हो जाएगा, अगर उटके इसको इधर लाते हैं, यहाँ से बानक चले इसको हटा दिये, इसको यहाँ से एरेज कर देते हैं, अब कहां लेकर आते हैं इसको, तो इस सेड़ में गुना में आजाएगा, टू, क्या हो 2 हो गया आपका 3 बटा 4 हो गया एंसर यही आ गया X का एंसर निकल गया यहां से एंसर निकाल सकती है दूसरा देखे कि कुछिशन जो लिखा हुआ आपके दूसरा जो कुछिशन लिखा हुआ यदि किसी आयत की लंबाई चोड़ाई का अंतर 5 है यानि कि अगर लंबाई माइनस चोड़ाई किया जाए तो कितना आ रहा है 5 आ रहा है यानि लंबाई और चोड़ाई का अंतर 5 है अंतर मतलब होता है कि दूने के बीच में गटा इसका मतलब है कि अगर देखा जाए तो लंबाई बरावर है याना पांच पालस mäταफ्ट चोड़ाई के यानि चोड़ाई में अगर पांच डोड़ा जाएगा तब जाएगा इसको लमधाई मिलेगा समझ आगे यहां से कानई, आगे लिका है कि इसकी परिमाब कीतना है 110 राणी की परिमाब गहता है कि अब परिमाब क्या होता है कि आयत के परिमाब देखेंगे तो दो गुन है क्या होता है L पलस B यानि लंबाई पलस क्या होता है चोड़ाई जानते है आप सभी को आप से पता है तो दो गुने लंबाई पलस चोड़ाई बराबर दिया है 110 नहीं है तो दोनों को जोड़ने के बाद 110 है अब इस रूप में जब उतार लिजएगा आसानी से इजली रूप से बना लेगे कैसे आप देखेंगे तो दो गुने क्या हो जाएगा दो गुने अब इसको स्वालब करेंगे तो 2x प्लस क्या हो जाएगा 5 अब इसको ठोड़ा सबस्ट प्रस बताता है क्योंकि कन्या होना चाहिए अगर मानगे चली क्या था लंबाई होना चाहिए लंबाई है पहली बात की चावडाई उसका क्या दिया है दोनों में से चोड़ाई, क्योंकि छोटा हो अतर तो चोड़ाई मानें, मन के चलिए उसकी चोड़ाई जो है, X मान लेते हैं, तो लंबाई क्या करें, कोशन कहा रहा है, कि लंबाई जो है, चोड़ाई से 5 जादा है, क्या जादा है, 5 अधिक है, क्यों 5 अधिक है, क्योंकि क पांच है ति इसका मतलब लंबाई समझा गया लंबाई समझा है कि X plus 5 और चोड़ाई समझा है आप से भी को कैई समझा है चोड़ाई समझा है X है अब दोनों को फर्मूला पर रख रहे हैं कि दो गुने लंबाई पलस चोड़ाई क्योंकि लंबाई और पलस चोड़ाई होता है आपको मालूम है कि यह आयत का परिमाप यह चीजी तो याद रखना पड़ेगा और इसका answer दे दिया 110 आपको कहारा है कि लंबाई और चोड़ाई जो missing है उसको निकालिए तो क्या करेंगे दो गुने सिम टू सिम जैसे है वो सी तर रखते जाएंगे लंबाई को लिखेंगे एक्स पलस पांच और चोड़ाई को लिखेंगे शिरिफ एक्स और इस उकल टू हो जाएगा 110 अब इसको दो गुने और यहाँ पर एक एक्स है दूसरा एक्स है भाग के रूपे यानि कि 2 एक्स से पलस पांच और बुरावर 110 और यह दो जो है उठके यहाँ उठके आगे यानि कि बटे 2 काटेंगे तो हो जाएगा 55 55 हो गया अब इसको solve करते है तो टू एक्स देखेंगे आपका क्या हो जाएगा नीचे यहे तो टू एक्स में देखेंगे अब यह प्शू यहां पर यहाँ पांच उठके आ कि आएगा तो जईसे अधर इधर पलस है उदर माइनस पह सिरके खाएगा 50 हो जाएगा तो यानि पचास बटे 2 हो जाएगा अब इसको काटेंगे तो कितना आ गया पचीस हो गया आपका x कितना निकला x निकला आपका 25 शोड़ाई था तो लंबाई उसा हो जाएगा x पलस 5 यानि कि x निकला 20 25 पलस 5 यानि वो गया लंबई आपका 30 है कि नहीं है लंबाई अपका 30 आ गया तो इस समझ आगे आप सभी को अब उसी तरह तीसरा जो question लिखा है तीसरे question को मैं उसका बना दे रहा हूं question को solve लेकी नहीं करूंगा आप सभी उसको तब कर रहे कि प्रारण में चीनी के मुले पषथ कर गया थी क्या थी यानि कि पहले चीनी के दम कितना था अब बढ़ के 22 रुप्या है बढ़ा कितना है तर फासी सब तो मान के चलिए कि 25 परसंट बढ़ गया यानि कि 125 परसंट हो गया सिंपल मान के चलिए पहले जो चीनी पर मिलता होगा वो 100 परसंट मान के चलिए कि पहले जितना भी मिलता हो 20 रुपर मिलता हो जो भी मिलता हो तो वो 100 परसंट है बढ़ कितना गया है 25% यानि वर्तमान में चीनी के दाम 125% हो गया जैसे लोग नहीं मन के चलिए कि कोई चीज पांच रुपर मिल रा है और साथ रुपर मिले लगता है लोग बलता है कि ड़ड़ गुना बढ़ गया यानि कितना बढ़ गया है वो 50% बढ़ गया समान के दाम यहीं ना पहले से 25% मतला मतलब 125% हो गया अब 125% हो गया तो सिंपल बात है किसका 125% बल रहा है उस चीज का बता رहा है जो हम लोग दाम्य नहीं मालुम है यानि कि कोई चीनी कितना मुल्य मिलता तो नहीं पता है यानि नहीं पता है तो उसको बोलते X X का 125 पर 30 बराबर है 32 रुपईया और यही X को हमको गायब है अब इस रूप में अगर इसको convert कर लेते हैं तो बनाना बहुत हीजी रहता है अब X का X गुने यानि X का कितना है का इसको बोलते है यह जो गुना लिखे इसको बोला जाता है का यानि ओफ बोला जाता है तो ओफ लिखे या का लिखे बात वही हुआ या इसको multiply एक गुने एक सो पचीस अब आपको पता है कि 30 मतलब होता है 100 और इस इक्वाल टू यहां 32 हो गया अब इस रूप में कैसे करेंगे इसको इधर लेका है इस रूप में यह बटम हो जाए मुmilटिपला यह गुननाम है तो गुननाम हो गया और यह उपर में गुननाम है अब इसको इतना दूर से डिभाइड करके दिखेंगा आपका जो है एंसर निकल जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा एंसर निकल जाएगा उसी तरह चोठे कोशन है चोठा कोशन देखेंगे क्या है तो दो बिभिन मुल्ले वाली 35 कलमों का मुल्ले 60 रुपे हैं और यदि एक सस्ती कलम का मुल्ले डियर रुपे है और एक महंगी कलम का मुल्ले दो रुपे है तो महंगी कलमे खर दी गई कितनी कलम खर दी गई है तो महांगा कितना कलम खर दा गया इस question को बनागी गलो उसके बाद same देखिए तिरी भूज के तीनो कोने का अनपाद दू अनपाद, तीन अनपाद, पाँच अनपाद के रूप में है तो तीनो कोने का मान ग्याद कीजिए अब ये भी question बनेगे गलो ये जितना भी दिया है न question इसको आप सभी को practice कर लेना है आज कल में इसको समय नहीं देना है कि दो दिन तीन दिन बात देखेंगे आपको तुरत के तुरत practice करना है और इसको पूरी तरह से complete कर लेना है ये आप सभी के उपर मैं छोड़ा हूँ इसको जरूर से जरूर practice कर लेंगे और जितना भी उधारन दिया होगा ये सारे उधारन को बना लेगे अगर इसको आप लोग complete बना लेते हैं इतनी guarantee है कि दो number जो है आप लोग का आपके हाथ में आ जाएगा आपके कबजे में आ जाएगा उसी तरह 2.3 है 2.3 को सिर्फ ये solve करना इसको ये चीजे दो है direct exam में नहीं आती है इसको भासा करूप में आता है लेकिन इस चीजे का practice रहेगा तो उस रूप में अगर convert कर लेते हैं ऐसे इस बदल लेते हैं तो आप बनाना आसान रहता है तो इसमें से सब नहीं तो कम से कम 2-4 जैसे उसको कैसे बता हैं इसमें से भी कुछ-कुछ कोशन को जो आप लोग को लगेगा कि भारी है उसको जरूर बनाना है उसको छोड़ना नहीं है प्रक्टिस कीजेगा लोग बनिया से नहीं हो पाएगा तो इसको प्रक्टिस भी करा दूगा फिलाल मैं आप से सबी को बताना चाहता था कि ये जो चार कोशन जो है इस चेप्टर से आए हुए हैं और इस चेप्टर को आप सभी बिल्कुल पढ़े तो दो कोशन आप सबी को बता दिये यानि कि ये दो टीरी 2 का और दो टीरी 3 का यानि लगवा चार कोशन तो एकजाम में ये दो कोशन इस चेप्टर से जरूर आएंगे आप से भी इसको छोड़ेंगे नहीं बाकी बच गये 6 कोशन और उस तरह सेम कोशन को सेम टॉपिक को फिर से दोराया कोशन चेंज करके टॉपिक सेम रखा तो कनफॉर्म आपका एकजाम में आपका नंबर उठने वाला है और मैत अराम से आप जो है आठ में 6-7 तक पहुँच जाएंगे जरूर पहुच जाएंगे यहां अगर द्यान से देखेंगे तो यहां पर मौसम देखेंगे तो बहुत जबरदस तरीके से मौसम अमरे तरफ खराब है और पूरे आंदी तुफ़ान जबरदस आ रहा है और इसको अगर देखा जाएं तो इस वज़ा से जो है बहुत सारे चीजे जो है नहीं हो पाया है साम से ही मौसम अचानक से खराब हुआ और पूरी तरह से मौसम जो अभी तक कंटीनू मौसम खराब ही है ठीक है पूरे आंदी तुफ़ान आये हुए हैं गर्मी भी बहुत ज़ादा था हाला कि अभी थोड़ा सा रहात मिला है और ये हमारे जो है उपर च्छत पर के टारिस पर का वहां का ये भीव है और जो आपको ये पेड़ दीख रहा है ये मेरा जो मतलब फॉर्थ ये फिफ्ट क्लास में था इस्कूल से जो पेड़ मिल देते हैं उस पेड़ को मैं लेके आके लगाया था ये जामुन का पेड़ है आपको दीख रहा है और दूसरे मंजिल तक पहुँच गया इतना उपर तक पहुँच गया ठीक है पूरी वीडियो को अफ्लोड कर पाना संब्वा नहीं हो पाता है कि बहुत लंबा लंबा वीडियो रहता है उतना जीबी तो मुझा आपको आपको दूसरा क्या बताना था कि ये देखेंगे तो मैं यहां पर आपके समय स्क्रीन पर दिख रहा है कि ये मैं इतिहास का जो है उसका भी मैंने तोड़ निकाल दिया हूँ कि कोश्चन मैंने देखा तो पता चला है कि कुछ ऐसे टॉपिक से कोश्चन आ रहे हैं जो वही टॉपिक बार-बार रिपीट कर रहे है टू में भी और थ्री में भी सेम कोश्चन याना टू और थ्री में सेम टॉपिक था जैसे पिछले क्लास में बताया था कि जैसे सुभास चंदर बोस से कोश्चन पूछ रहा है तो टू में भी पूछा है त्री में पूछा है गांधी यूग से पूछ रहा है तो टू में भी पूछा है त्री में कोशन आएंगे क्योंकि 1-5 में तो छिर्फ modern रहता है वो सारे कोशन का मैं उसका code निकाल चुका हूं कि कहां से BPC कोशन पूछ रहा है ठीक है तो उस topic को बता दूँगा उस topic पर ज्यादा मेहनत कीजेगा और उसके अलावा मैं जो है आप सभी को chapter 1 से अब जो है चीजे जो है six class से लेकर फिर से new रूप से सुरू करना वाला हूं उसमें क्या करूँगा खास क्या रहेगा इस बार से इस बार पहले के अपक्षा में बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि इस बार जो है मैं personal notes बना रहा हूं जैसे chapter 1 पढ़ा है उस chapter 1 से related मैं पहले से ही उसका notes बना के रखूँगा, notes बना के रखूँगा, कल से यह चीजे सुरू हो जाएगी, आप सब continue रहेगा, बहुत चबरदस तरीके से पढ़ाऊंगा, किसी भी तरह कि उसमें सीकायत के मौका नहीं मिलेगा, किसी भी तरह कि उसमें चीजे आपको ऐसा नहीं लगा कि अब इसमें कोशित कर रहा हूँ, जैसे chapter 1 पढ़ाया, chapter 1 का उसी समय मेरे पास पहले से जो notes बना के रखूँगा, उस notes में क्या करूँगा, पहले तो chapter के अंदर जो मोटा मोटी जो चीजे दी गई ये important, उसको मैं उतार लूँगा, सरांस के रूप में, सरांस मतलब कि main में चीजे उसक पूछ लूँगा, on the spot आपसे question पूछा जाएगा, उससे क्या होगा, कि chapter complete, chapter से related जो भी question बन सकते थे, वो सारे question on the spot आपके complete हो जाएगा, और उसके बाद जैसे ही पूरी किताब कभर हो जाएगी, जैसे per day कोशित करूँगा, दो तीन chapter लाऊँ, जैसे ही एक दो दिनों में पूरा किताब कभर होगा, last में आप सभी को, उससे related पूरे MCQ question बना रहा हूँ, एक chapter से कम से कम 30-40 question बनाने को, किसी किसी chapter में तो 70-70 objective बन रहा है, ठीके, और पूरे मैं अपने class के offline class के student को भीड़ा दिया हूँ, पूरे तरह से, कि भाई साब, बच्चों को एदम पूरा बनाईए, आप सभी के लिए पूरी जोड़ो सोर से मेनत कर रहे हैं बच्चे, ठीके, अगर बढ़िया लगेगा अप लोग को objective, अगर बढ़िया लगेगा notes, तो आप सभी बच्चे को धन्नवाद दे सकते हैं, और चीजे जो है, अब जो आएंगे न, उसमें जो है, पहल करेंगे, वो चीजे में आप लोगो प्रवाइड कराऊंगा, टेलीग्राम पर पढ़ा दूँगा, टेलीग्राम प्रवाइड करा दूँगा, उसको यहां पढ़ाऊंगा न, यहीं से आपको याद हो जाएगा, इस बार जो है, भूलने नहीं दूँगा आप लोगो, जो मैं बोल रहा हुआं, कि अभी, जो समय दे दिया है, जाने और जाने जाने में, जो भी कोट के वजए से जैसे भी हुआ, लेकिन समय मिल गया, उस समय को सद्वियोग कीजिए, उस समय को जो चीजी कमी रहेगे, उसको यूटिलाईज कीजिए, उसको दूर करने के लिए, ज पॉलेटी के लिए आप सभी के लिए खुसकभरी है, बहुत सरे बहुत सरे भाई बहन हैं, बारबर करा रहा थे कि भाई अब तो पॉलेटी पढ़ा दीज एक बहन के तो बहुत ज़ाद एमोसिनल मेसेज आ गया, को करी बहन के नाते बोल रहे हैं, आप तो पढ़ा दीजे, तो ठीक है बहना, आप आपने कह दिया कि पॉलिटी पढ़ाइए, तो मैं पॉलिटी के लिए भी, आप सभी की तरह ही एक दूसरी बहन को मैं arrange कर रहा हूँ, उनको quality पढ़ाना, जबरदस्त आता है, उनको मैं बोला हूँ, वो एक दो दिनों में, याना में भी कल या परसों से quality आप लोग का शुरू हो जाएगा, जबरदस्त knowledge उनको भी quality में, और वो political science पढ़ाएंगी, आप सभी का feedback दिखेगा, कैसा पढ़ा रही हैं, हलाकि उम्मीद है कि बेहतर पढ़ाएंगी, जैसे आप सभी हमसे connected है, आप सभी जब उनका वीडियो आएगा, मैं इसी channel पर आएगा, यहीं पर आएगा, और जब आप पढ़ियेगा, तो उम्मीद है कि उनको भी बहुत ज़्यादा, आप सभी को, उनका वीडियो भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ठीके तो सारी चीज़ आएगे दिरी दिरे, हर चीज़ की समस्याओ को मैं समधान करने के कुशिश करूँगा और जो भी समस्याओ को फिर मैं दुबारा बलूँगा कि आपका कोई भी प्रोब्लम हो, बेज धड़क, आप मेरे पास वट्सेप कर सकते हैं, एनी टाइम कॉल कर सकते हैं, मेरा वट्सेप नंबर मेरे सब किसी को पता है, नहीं मालूब होंगा नहीं बच्चे होंगे, अवाउट में जाकर मेरा नंबर मिल जाएगा, वहाँ पर मेरा नंबर होगा डबाल नैन जिरो ट्रिपल फाइब, जिरो वन फो एट यह मेरा मॉइल नंबर है, वहाँ पर कॉल कीजिए मैसेज कीजिए, समस्या हो, सिकायत हो किसी भी तरह का, किसी भी तरह की प्रॉबलम वहाँ पर गंपर कंप्लेंड कर सकते हैं या किसी भी तरह से हमें सजगेसियन ले ले होगी तो ले सकते हैं, ठीक है एनी टाइम, आपको जवाब देने के कोशिस करूँगा तो वीडियो को यहीं पर इंड करते हैं यह math का जो question है chapter को अभी मैं टेलिग्राम में upload कर देना हूँ वहाँ से आपको लेकर इसको जरूर अभिहास करना है कल तक पूरा हो जेना चीए यह task मेरा आप पूरा कीजिए और परडे में आप लोग को task के दूँगा जय हिंद जय भारत